Hey my beautiful viewers, welcome to mt kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ Smoky Chicken. बहुत से लोगों को कोयले के ऊपर बनाया हुआ चिकन बहुत ही पसंद आता है। जब भी उन्हें खाने का मन करता है तो वो रेस्टोरेंट जाते हैं और खा कर आते हैं। सेम रेस्टोरेंट जैसी ही Smoky Chicken मैं आज आपको घर पे बनाना सिखाती हूँ, वो भी कम चीज़ों में और आसान तरीके से। मैं आज इस रेसिपी को बनाने के लिए चिकन लेग पीस को ली हूँ, क्योंकि मुझे लेग पीस बहुत ही पसंद है। अगर आपको भी लेग पीस पसंद हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। आप इस रेसिपी को बनाने के लिए चिकन के कोई भी पीसेस ले सकते हैं। चलिए इसे किस तरह से बनाते हैं ये देखते हैं। मैं यहाँ पे पांच बड़े लेग पीस ली हूँ और इसे मैंने अच्छे से धो लिया है और कट भी लगा लिया है। दिखा रही हूँ, देखिए यहाँ पे बड़े-बड़े से, क्योंकि इसमें मसाला अच्छे से भर जाता है। सबसे पहले हम पेस्ट रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक टेबलस्पून गरम मसाले का पाउडर, दो टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बढ़िया आता है और टेस्ट भी। एक टेबलस्पून ज़ीरा powder, one and half tablespoon धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक, दो टेबलस्पून अदरक का पेस्ट, दो टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट और एक कटोरा उतना फेंटा हुआ दही अच्छे से फेंट लीजिए और थोड़ा सा red food colour. Food colour optional है और अच्छे से मिक्स कर लीजिए इन सब चीज़ों को। और एक एक करके पांचों लेग पीसों को इसमें ऐड कर दें हाथों की मदद से। हाथों की मदद से अच्छे से लग जाएगा इसमें मसाला। देखिए अच्छे से भर लें मसाला। अच्छे से मिक्स होने के बाद इसके ऊपर से टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर दें और फिर से अच्छे से एक बार मिक्स कर लें, मतलब मसाला अच्छे से लगा लें।
मैं यहाँ पे एक टेबलस्पून हल्दी का पाउडर को ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पे पहले डालना भूल गई थी, आप पहले ही डाल लीजिए। और इसे फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ मैं और इसे आधे घंटे के लिए ढक कर रख देती हूँ। एक कढ़ाई लें और उसमें तेल गर्म होने के लिए रख दें। तेल भी गर्म हो चुका है और यहाँ पे मैंने चिकन रख के थर्टी मिनट्स हो चुके थे। अब मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। एक एक करके फ्राई कर लें अच्छे से। डीप फ्राई करना है हमें यहाँ पे। इसे पकने में थोड़ा देर लगेगा क्योंकि ये बड़े लेग पीस हैं, अंदर तक उतना जल्द नहीं पक जाता, इसलिए थोड़ा वक्त लेगा। देखिए एक साइड में अच्छे से पक चुके हैं। मैं अभी इसे टर्न करूँगी क्योंकि हमें दो तरफ से अच्छे से पक जाना चाहिए लेग पीस। देखिए यहाँ पे अच्छे से पक चुके हैं लेग पीस। अब मैं इसी तरह से जो बचे हैं उसे भी फ्राई कर लूँगी। देखिए यहाँ पे मैंने इसी तरह से पूरे लेग पीस को फ्राई कर लिया है। हम इसे धुआंधार चिकन भी बोल सकते हैं क्योंकि हम कोयले का धुआं ही देते हैं इसमें। देखिए यहाँ पे मैंने एक तवा लिया है, तवा भी अच्छे से गर्म हो चुका है और मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून बटर डाली हूँ और बटर को भी तवे पे अच्छे से फैला लें। बटर भी अच्छे से तवे को लग जाना चाहिए क्योंकि हम यहाँ पे तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। बटर से टेस्ट बढ़ जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे बटर इस्तेमाल की हूँ। अगर आपके पास बटर ना हो तो आप थोड़ा तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और एक एक करके मैं यहाँ पे फाइव लेग पीसेस को तवे के ऊपर रख लूँगी क्योंकि हमें अब इसे कोयले का धुआं देना है। मैं यहाँ पे करेक्ट से रख ली हूँ लेग पीसेस को। अब मैं यहाँ पे एक फॉइल पेपर का कटोरा बना ली हूँ और इसके ऊपर से मैं कोयला रख दूँगी। मैं यहाँ पे कोयले के ऊपर थोड़ा सा घी ऐड कर रही हूँ। अच्छे से धुआं निकल रहा है और एक बड़े बर्तन से इसे ढक कर रख दें जब तक ये धुआं बंद ना हो जाए। आप चाहे तो इसे पाँच से दस मिनट तक भी रख सकते हैं ऐसे ही, और गैस के फ्लेम को भी बंद कर दें। और यहाँ पे हमारे मज़ेदार स्मोकी चिकन रेडी हो चुका है। अगर आपको मेरी बनाई हुई ये धुआंधार चिकन की रेसिपी अच्छी लगी हो तो mt kitchen channel को subscribe कर देना और इस वीडियो को लाइक share कमेंट कर देना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना।